पवन भाई साहब राम राम जी।
जय गौ माता जी।
जय गौ माता भाई साहब। आज की वीडियो में कितनी गायें कवर करेंगे जी?
आज जयपाल जी आठ गाय है जी।
आठ गायें हैं।
हाँ जी।
आठ की आठ सेल के लिए अवेलेबल है जी।
सेल के लिए शानदार से शानदार गौ माता है जी।
शानदार से शानदार टॉप क्वालिटी वाली।
हाँ जी। बिल्कुल टॉप क्वालिटी वाली जी।
ठीक है जी कंप्लीट डिटेल लेंगे।
हाँ जी। बिल्कुल जी।
आपकी सभी गायों को देखेंगे परखेंगे। वीडियो में दिखाई गई गायों की आपसे कीमत भी जानेंगे।
बिल्कुल जी।
दर्शकों से भी अनुरोध करूँगा कि वीडियो को लास्ट तक देखे।
आज तो मिस ना करे जी।
आज मिस ना करे।
आज बड़ी गाय छोटी कीमत में दे रहे हैं जी।
बड़ी गाय छोटी कीमत में मिलेगी।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो ज़रूर से वीडियो को लास्ट तक देखे।
हाँ जी।
अच्छा एक चीज़ और पूछूँगा जी अभी बीच में रोक रहा हूँ। दर्शक भी जानना चाहेंगे ये डिब्बे किस चीज़ के रखे हुए हैं आज?
ये जयपाल जी आज अपने भाइयों के लिए देसी घी, जैसे अपने पास दूध, हम दूध सेल नहीं करते जी, और दूध का हमारे ऐसे यहाँ पे रेट भी कम है जी, क्योंकि गांव में इतनी सुविधा नहीं है डेयरियों वाली।
देसी घी। हाँ। हाँ। हाँ।
तो घर का घी बना हुआ है, चाहे आप इसको बंद करके दो साल रखे रखो, खराब हो जाए तो विद ब्याज आपको पैसे देंगे जी।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ जी, बिल्कुल शुद्ध देसी घी घर का, और वो क्रीम वाला नहीं है जी, बिलोने वाला।
बिलोने वाला।
हाँ जी।
देसी पद्धति से जो गाँव में घी बनता है।
हाँ जी, ये पूरा जैसे मान लो पूरा दिन दूध कट के और शाम को दही जम के सुबह उसका बिनौले से घी बनाते हैं जी।
हाँ। अच्छा।
वो वाला घी है, जैसे क्रीम वाला होता है ना, वो स्मेल आने लग जाती है जी।
हाँ।
इसका तो आपको कलर ही देख रहे हो जी, कच्चा घी कहते हैं जी।
वो कच्चा घी कहते हैं। हाँ।
इसको चाहे बंद करके आप एक साल रख लो, दो साल रख लो, खराब होने वाला नहीं है जी।
हाँ। हाँ। खराब नहीं होगा।
हाँ जी, ये अपनी पूरी जिम्मेवारी है। और जो भाई जैसे शहरों में रहते हैं, शहरों में रहते हैं, गौ माता नहीं रख सकते, उनके लिए है जी।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो आप एक किलो भी ऑनलाइन भी मंगवा सकते हो, हम घर भेज भिजवा देंगे जी।
अच्छा। एक किलो घी भी अगर कोई चाहे तो ऑनलाइन मंगवा सकता है।
हाँ जी, एक बार ट्राई जरूर करें आप, चाहे तीन हजार वाला घी खा लेना, लेकिन इसको एक चम्मच खा के देखना जी आप।
हाँ। हाँ। अच्छा तो ये तो पक्का हो गया, ये तीन हज़ार से कम में है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, नहीं नहीं, तीन हजार में नहीं जी, नहीं नहीं जी।
<laughs> ये ये तो ये तो पक्का हो गया। हाँ।
जो जैसे अपनी जो लागत लागत लेंगे जयपाल जी, इसमें कोई कमाई नहीं करनी हमने, क्योंकि हमारे जैसे आप देखते हो जी हर टाइम गऊ रहती है, तो इनका दूध पच्चीस तीस रुपए दे के हमें कुछ लगता नहीं भी पच्चीस तीस रुपए देने का क्या फायदा है।
हम्म। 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 हम्म।
इससे अच्छा हम घर पे घी बना लेते हैं, बच्चे खा लेते हैं, कुछ बच जाता है उसको सेल कर देते हैं।
हम्म। हम्म।
तो अभी तक यहाँ यहाँ था, अभी मेरा मन किया कि जो अपने भाई इतना प्यार देते हैं उनको भी पहुंच किया जाएगी।
सही है जी। हाँ। हाँ।
हाँ जी, तो बिल्कुल जी, बिल्कुल,
ठीक है जी, इन इसकी भी कंप्लीट डिटेल जानेंगे जी। साथ ही दर्शकों के साथ इन गायों की भी डिटेल शेयर करेंगे।
जरूर जी, जरूर।
अच्छा वीडियो शुरू करें, गायें दिखाएँ, उससे पहले कीमत और बता दो जी, इस घी की क्या रहेगी?
कीमत जयपाल जी, अच्छा जी, घी की, घी की पंद्रह सौ रुपये ओनली जी, पंद्रह सौ रुपये में एक के जी।
हाँ। घी की पंद्रह सौ रुपये एक के जी।
हाँ जी, हाँ जी,
अच्छा जो ये पैकिंग की हुई है आपने इस तरीके से, एक किलो की पैकिंग है।
हाँ जी, एक किलो है जी ये। हाँ जी, तो कोई भाई क्वांटिटी में भी मंगवा सकता है और शुद्धता की अपनी पूरी गारंटी होगी जी, चाहे हमसे लिखवा के ले जाए, जाके लैब से चेक करवा ले, एक परसेंट भी किंतु परंतु मिला तो एक रुपए के दस रुपए देंगे जी।
हम्म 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 हम्म। अच्छा ये ये भी दावा है।
हाँ जी। दावा है जी फुल।
ठीक है जी।
हाँ जी।
कंप्लीट डिटेल नहीं, कोई क्वांटिटी में ले तब कुछ डिस्काउंट रहेगा या ये पंद्रह सौ ही?
देखो जी, इसमें जो भाई तो जानता है कि घी की प्रक्रिया कैसी होती है, इसमें दूध का रेट छोड़ के इसकी जो मेहनत होती है ना जयपाल जी, वो ज़्यादा होती है।
हाँ। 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 हाँ।
गाँव में ही है जो देसी लुगाई है, यही इतनी मेहनत करके घी निकाल लेती है।
हाँ। हम्म।
नहीं तो आजकल क्या है जी, शॉर्टकट बहुत आने लग गया, क्रीम निकाल के सीधा गर्म करके, वैसा घी नहीं है जी।
हम्म। हम्म।
हाँ जी, फिर भी कोई क्वांटिटी में लेता है तो दे देंगे जी।
वो घी नहीं है। हाँ।
ऐसे तो जैसे पंजाब में एक मंदिर में, मंदिर के लिए लेके गए थे कि मंदिर में जोत के लिए लेके जाना है, तो हमने ओनली ग्यारह सौ रुपये लिया जी।
हाँ। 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 अच्छा।
हाँ जी, वैसी कोई बात नहीं है।
हाँ तो वैसा कुछ फिक्स नहीं है।
हाँ जी। नहीं नहीं जी,
जैसा जिसका यूज़ होगा उस तरीके से उसको डिस्काउंट भी मिल जाएगा।
बिल्कुल जी, बिल्कुल।
ठीक है जी, पूरी जानकारी लेंगे।
हाँ जी।
सबसे पहले आपका अपना यहाँ का एड्रेस शेयर कर दो जी।
अपना गांव जयपाल जी उन्नीस जेड नाइनटीन जेड, जिला व तहसील श्री गंगानगर और स्टेट अपना राजस्थान है जी।
हाँ। ठीक है, और मोबाइल नंबर?
नाम मेरा पवन कुमार है, कन्हैया डेयरी फार्म से जी।
Kanhaiya dairy farm.
हाँ जी, मोबाइल नंबर है जी मेरा nine zero five seven eight one five three one seven, नब्बे पाँच सौ अठहत्तर पंद्रह तीन सौ सत्रह जी।
ठीक है।
एक दूसरा नंबर है वो स्क्रीन पे दे देंगे, भाई व्हाट्सअप करो या कॉलिंग करो, स्क्रीनशॉट जरूर भेजो आप।
ठीक है। हाँ। हाँ। स्क्रीनशॉट ज़रूर से भिजवाएँ ताकि गाय की पूरी डिटेल मिल जाए।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल जी, बिल्कुल।
तो कीमत की रेंज क्या रहेगी जी आज गायों की?
कीमत जयपाल जी, जैसे सर्दियां में थोड़ी सर्दियों की गर्मियों की कीमत का फर्क होता है, इसीलिए मैंने पहले कहा कि सर्दियों में जैसे बाहर भी नहीं इतना निकला जाता जी और दूध की भी लागत ज़्यादा रहती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज ओनली पंद्रह हज़ार से स्टार्ट है, पंद्रह से पचास हज़ार रुपये।
हम्म। पंद्रह हज़ार रुपये से कीमतें शुरू हो जाएगी। पंद्रह हज़ार से लेके पचास हज़ार रुपये तक की गाय मिल जाएगी।
हाँ जी, हाँ जी, आज जो अस्सी पचासी वाली पचास हज़ार रुपये में गऊ देंगे जी।
बस। हाँ। ठीक है जी, तो शुरुआत करते हैं जी एक नंबर वाली गाय से।
हाँ जी, ये तो वैसे भी एक नंबर है जी।
एक ही नंबर है, क्वालिटी के मामले में भी एक नंबर है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
ब्यांत कौन सा है जी?
ये सेकंड बार बच्चा देगी जयपाल जी, लगभग देखो जी नौ दस दिन ले जाएगी।
टाइम कितना लेगी? नौ दस दिन में बच्चा दे देगी।
हाँ जी, लगभग जैसे नौ महीने पूरे हो गए जी, एक दो दिन नीचे है और गऊ है जो नौ दस दिन ऊपर लेती है।
हाँ। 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 ऊपर लेती है टाइम नौ महीने से तो।
हाँ जी, नौ महीने से। हाँ जी, हाँ जी।
ठीक है, क्या दूध क्षमता की है जी ये?
फर्स्ट में निकाला जिसने तेरह चौदह लीटर।
तेरह चौदह।
हाँ जी, अपने तेरह चौदह कह के देंगे जी।
और इस बार की आपकी उम्मीद? तेरह चौदह लीटर ही बता के दोगे।
हाँ जी, दूध पूत अपनी कर्मों का है जी, अच्छे से सेवा करो और सेवा का ही इसने देना है जी।
हाँ। हाँ। ठीक है।
जब पशु जाके अपने दिमागी रूप से सेट हो जाता है ना जी, तब दूध पे आता है जी।
हाँ। हाँ।
कोई ज्यादा खिलाने से वो कोई कहते हैं कि मेरे तो कोई कमी नहीं है, इसको वैसे डालते हैं, जब इसका मन नहीं लगा है, आपके साथ घुली मिली नहीं है, तो दूध पे नहीं आएगी प्रॉपर।
हाँ। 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 नहीं आएगी।
हाँ जी, ये एच एफ वाला सिस्टम नहीं है जी कि शाम को खिलाओ और सुबह निकालो।
मोल क्या रखोगे जी फिर इसका? अच्छा। हाँ, ये वो फैक्ट्री नहीं है दूध वाली।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
हाँ ठीक है जी। मोल क्या रखोगे इसका?
मोल ओनली पचास हज़ार रुपये जी।
पचास हजार, fifty thousand rupees.
हाँ जी, Fifty thousand.
क्वालिटी में एक नंबर जी।
ठीक है जी। क्वालिटी में एक नंबर है। तो दो नंबर पे जो बंदी हुई गाय है उसकी भी डिटेल जान लेते हैं।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी। दो नंबर पे तो शुद्ध Sahiwal का हीरा जी।
हाँ।
इसको इसमें और इसमें कलर में भी जैसे कहते नहीं, ये सुनहरा कलर है जी और ये हो गया पूरा रेड जी।
हाँ। हाँ। मैरून मैरून रेड जैसा।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
ठीक है कंप्लीट डिटेल दे दो जी।
ये भी जयपाल जी दूसरी बार ब्याने वाली है, लगभग एक महीना इसको बाकी है जी।
हम्म। ब्याने में एक महीना और ले लेगी।
हाँ जी, क्वालिटी में सौ से भी ऊपर मानो तो मान लो जी।
अच्छा। हाँ। हम्म।
हाँ जी, शुद्ध है बिल्कुल जी।
ठीक है। टाइम कितना लेगी जी ब्याने में?
टाइम जयपाल जी इसमें एक महीना बाकी है जी।
एक महीना पूरा बाकी है।
हाँ जी हाँ जी।
तो प्रेगनेंसी चेक करवाने की ज़रूरत है जी?
बिल्कुल जी, आप देखो जी, आप हमारे पे है, अगर आपको भरोसा तो वैसे ले जाओ, नहीं तो अडर उतारने लगी है जी।
हाँ। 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 हाँ।
हाँ जी, अडर खुलना शुरू हो गया जी।
अडर खुलना शुरू हो गया है। ठीक है तो मोल क्या रखोगे?
और प्रेगनेंसी चेक करवाओ तो हमें कोई दिक्कत नहीं है जी।
हाँ।
हाँ जी।
अच्छा। मोल जी भाई साहब
मोल इसका जी पैंतालीस हजार रुपये आज का रेट है जी।
पैंतालीस हज़ार। आज का रेट पैंतालीस हज़ार है।
हाँ जी, अगर एक महीना संभाई करके लेके जाएंगे, क्योंकि जो महाराष्ट्र के भाई हैं, एमपी के भाई हैं, उनके तीन चार दिन का सफ़र हो जाता है जी, तो उनकी दूध वाली गायों में शिकायत रहती है कि यार दूध पे आई नहीं, क्योंकि पशु को एक तो बिल्कुल तैयारी में सफ़र लग जाता है, तो थोड़ा उसको पंद्रह दिन लगते हैं।
ठीक है। हाँ। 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 हम्म। हम्म। लगता ही है।
ये गऊ एक नंबर है जी, अपनी प्रेगनेंसी चेक करवा के ले जाओ, आपके घर जाके ब्याएगी।
हाँ। हाँ। हम्म।
ये आज का रेट है जी।
हम्म।
हाँ जी।
ठीक है तो तीन नंबर वाली गाय की और डिटेल दे दो जी।
तीन नंबर पे जयपाल जी Tharparkar गऊ है और बिल्कुल ताजी ब्याई है, साथ में इसके बछड़ी है जी।
हम्म। हम्म।
हाँ जी, फीमेल काफ है जी, फीमेल काफ प्योर Sahiwal है जी।
बछड़ी फीमेल काफ वाली है। हाँ। प्योर Sahiwal में है।
हाँ जी, और ये देख लो जी, बिल्कुल शांत स्वभाव की जी।
ठीक है। हाँ। स्वभाव भी शांत है।
हाँ जी, ब्यांत ये दूसरी बार ब्याई है जी।
ब्यात कौन सा बताया जी आपने? दूसरी बार।
हाँ जी,
और इसका खीस कितना निकाल रहे हो अभी आप?
इसका अब लगभग नौ दस नौ दस लीटर तैयार है जी।
नौ दस लीटर रेडी है।
हाँ जी हाँ जी, बारह लीटर की कह के बेचेंगे जी अपने।
अच्छा। हाँ।
हाँ जी, नौ दस लीटर आप चार समय पाँच समय निकाल के ले जाओ जी।
ठीक है जी।
हाँ जी,
कीमत क्या लोगी जी भाई साहब?
कीमत इसकी जयपाल जी ओनली फॉर पैंतीस हजार रुपये जी।
पैंतीस हज़ार रुपये।
पैंतीस हजार रुपये में बछड़ी वाली और इतनी शानदार गौ माता जी।
ठीक है जी।
पाँव उठाने की, बाहर निकालने की, वो मैंने जैसे हर वीडियो में कहता हूँ कि अपनी ये चीज़ें गारंटियाँ रहती है कि प्रेगनेंसी की अगर आप प्रेग्नेंट लेके जाते हो
हाँ। हाँ। हम्म।
और इसके कोई थन की और कोई पीछा निकालती हो, चूंगती हो, उस चीज़ की अपनी फुल गारंटी होगी जी।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ जी, दूध भाई अपना निकाल के लेके जाएं।
हाँ।
मैं तो कहता हूँ कि अगर आप पशु लेते हो, विजिट करो।
हाँ। हाँ।
वीडियो आजकल जी देखो अपने गंगानगर में भी बहुत चैनल बने हुए हैं।
हम्म।
हाँ जी, नए नए चैनल है बन जाते हैं, तो उसमें आप आओ, आदमी के पास रुको, किसी मेरे भाई के पास आओ, देखो सारों के पेट लगाए, सारे काम धंधा करते हैं, आओ रुक के और देख के फिर लेके जाओ जी।
हम्म। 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 परख के लेके जाओ।
हाँ जी, वीडियो में और जो रियलिटी होती है उसमें बहुत फ़र्क होता है जी।
हाँ।
हाँ जी।
हाँ तो सामने आने से पता चलेगा।
हाँ जी, छोटी
गुलाब जामुन थैली में मीठा नहीं लगेगा, थैली से बाहर निकाल के देखेंगे, खाएँगे।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी, वही बात है। रसगुल्ला लिफाफे में डाल के उसको चबाते रहो, वो स्वाद नहीं मिलना।
हाँ हाँ तो स्वाद नहीं मिलना। गाय सामने आके देखोगे तब समझ में आएगी।
अभी पिछले हफ़्ते अपनी वीडियो लगी थी जी तो पूरे हफ़्ते जैसे अपने पास कस्टमर, लगातार कस्टमर रहे हैं जी।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
हाँ जी, अपने पास रह के गए हैं, रह के गए हैं और अपने से पशु लेके गए हैं जी।
सही है जी।
हाँ जी।
तो चार नंबर वाली गाय और दिखा दो जी भाई साहब।
चार नंबर वाली तो राठी, घी वाली गाय जी।
राठी। अच्छा घी वाली, घी लाइन की।
हाँ जी, घी लाइन की गाय जी।
हाँ।
हाँ जी, दूध भी ये दूसरी बार ब्याई, तीसरी बार ब्याएगी जी।
ये कौन से ब्यांत में है? हम्म अच्छा।
हाँ जी, थर्ड बार ब्याएगी, दूसरी बार इसने पंद्रह किलो दूध दिया है जी।
हाँ।
हाँ जी, एक दिन का एक किलो घी है जी।
अच्छा।
हाँ जी,
एक दिन का एक किलो घी निकाल देगी।
बिल्कुल बिल्कुल, कहते हैं ना रबड़ी जैसा दूध जी इसका, खुद अपने चेक किया हुआ है, रबड़ी जैसा इतना गाढ़ा दूध जी।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ जी, राठी गाय की खासियत रहती है जी।
हाँ ठीक है।
हाँ जी,
टाइम कितना बताया जी आपने ब्याने में?
टाइम तैयारी है जी, लगभग यही दस दिन, आठ दिन, दस दिन ले जाएगी।
आठ दस दिन में बच्चा दे देगी।
हाँ जी,
मोल क्या रखोगे जी इसका?
मोल इसका जयपाल जी पैंतालीस हजार रुपये।
पैंतालीस हजार, forty five thousand rupees.
हाँ जी, Forty five thousand है जी।
ठीक है, चार गायें कवर होगी और ये पाँचवें नंबर वाली शानदार कदकाठी वाली।
हाँ जी, डिटेल जयपाल जी Sahiwal ब्रीड में है जी और शांत स्वभाव की है।
डिटेल शेयर कर दो जी। हम्म हम्म
ब्रीड क्वालिटी आप देख पा रहे हो, बिल्कुल शांत स्वभाव की है, इसको कोई मतलब नहीं, इतनी शांत गाय है जी।
हम्म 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 हम्म
थन की जड़ की अपनी फुल जवाबदारी रहेगी, लगभग दस दिन ले जाएगी ये भी ब्याने में, दस से बारह दिन।
हम्म। ब्याने में हाँ
हाँ जी, कोई एक दो दिन आगे पीछे हो जाता है जी।
हाँ।
और दूसरी बार बच्चा देगी, दूध निकाल देगी चौदह लीटर, तेरह चौदह लीटर खुला दूध निकाल देगी जी।
मोल क्या लोगी फिर इसका?
कीमत ओनली फॉर अड़तीस हजार रुपये जी।
अड़तीस हजार, थर्टी।
हाँ जी, आज तो आज सर जी कोई लेने बेचने वाली कीमत नहीं है जी, जैसे अपने भाव में आ जाते हैं वैसे ही पशु आगे दे देते हैं जी।
हाँ हाँ। अच्छा।
हाँ जी, आज कोई भाई चूक गया तो चूक गया, बाद में उड़ाम्बे देते रहना जी।
हाँ सही है, तो मौका माने, पाँच गाय होगी ये।
हाँ जी, हाँ मौका ही है जी।
हाँ हाँ हाँ
देखो हाइट कहाँ है, लेंथ कहाँ है, क्वालिटी कहाँ है, थन की जड़ की पशु में कहे ना कोई कमी हो वो वाले रेट लगे, तो कमी वाली गाय नहीं है, बिल्कुल गुच्छेदार पूंछ है जी और स्वभाव बहुत शांत है, फिजिक की जैसे कहते हैं वो बहुत बढ़िया है और अड़तीस हजार रुपये कीमत है जी।
हाँ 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 हाँ। अड़तीस हजार रुपये कीमत, इस कीमत में मिल रही है तो चूके नहीं।
हाँ जी, हाँ जी,
पाँच गाय कवर होगी ये, छठे वाली और देख लेते हैं। छठे नंबर पर ब्याई हुई गाय।
हाँ जी, छठे नंबर पे फर्स्ट लैक्टेशन में ब्याई हुई है जी और साथ में बछड़ा जी।
हाँ। मेल काफ।
हाँ जी, और बछड़ा देखो जी, अगर बछड़ी होती तो जयपाल जी मैं नहीं बेचने का था जी, अपने रखते जी।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
और पर बछड़ा भी है, बहुत बढ़िया है।
हम्म हम्म।
अगर कोई भाई लेके जाता है तो बछड़ा शानदार अगर आपने पाल के रख सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
बछड़े में देखो जी क्वालिटी, रखाया तो इसका वो सीमन था बड़ा हम्प हम्प नहीं जी, एक एक चीज कान भी देख लो जी।
हम्म हम्म। हाँ हम बड़ा है। हाँ हाँ
और तीन चार दिन का ब्याया हुआ है, शांत स्वभाव की है, दूध दस लीटर है जी।
हाँ हाँ हाँ।
हाँ जी, कीमत तीस हजार रुपये जी, तीस हजार रुपये।
कीमत तीस हज़ार रुपये थर्टी थाउज़ेंड रुपीज़।
हाँ जी,
तो आज कीमतें डाउन आई है।
डाउन है जी।
ठीक है जी, अगली गाय और देख लेते हैं, दो गाय और बची हुई है।
हाँ जी हाँ जी।
छोटे कद वाली क्या डिटेल है जी?
छोटे कद वाली छोटे परिवार में अगर कोई भाई रखना चाहता है गौ माता, ओनली फॉर पहले बता देते हैं जी पंद्रह हजार रुपये।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा।
हाँ जी, पंद्रह हजार रुपये में गौ माता देंगे।
हाँ।
ब्याई हुई है, पीछे बछड़ा है जी।
हम्म।
हाँ जी, दूध दे, दे देगी सात किलो आठ किलो छः किलो ऐसे, मतलब सेवा पे है जी।
हाँ। हाइट ऐसी है जी जैसे वो पुंगनूर गाय होती है, वैसी हाइट है इसकी, छोटी हाइट की है, छोटी कद वाली है।
बिल्कुल जी बिल्कुल। हाँ जी हाँ जी, बाहर घूमते हैं, मेरे को भी देखी, मेरे को अच्छी लगी, स्वभाव और सब बढ़िया लगा, तो मैंने कहा भी लेके चलते हैं बढ़िया।
हाँ। हाँ। हाँ।
किसी दूध जयपाल जी तीन तीन लीटर निकालते हैं जी।
अच्छा दूध कितना निकालते हो जिसका भी? दोनों टाइम का छः लीटर।
हाँ जी हाँ जी,
अच्छा और मोल आपने बताया पंद्रह हज़ार रुपये।
ओनली फॉर पंद्रह हजार रुपये जी। हाँ जी
ठीक है जी, एक गाय लास्ट में और बची हुई है, ये गिर नस्ल में।
हाँ जी, ये गिर नस्ल में है जी, और पहली बार ये ब्याई हुई है।
हाँ। हाँ।
और जयपाल जी इसका बछड़ा मर गया जी, और बाकी स्वभाव आपको न्याणा लगाओ ना लगाओ, ये लो जी बैठे रहो, ऐसे नहीं आप चाहे भी पूरा दूध नहीं निकालना है, चाहे लीटर लीटर करके आप दस बार निकाल लो, ऐसी गौ माता है जी।
अच्छा। हाँ। हम्म हम्म। हाँ। हाँ। जब ज़रूरत हो तभी दूध निकाल लो।
हाँ जी, पीछे थोड़ी, हाँ जी, पीछे थोड़ी सर्दियों में एकदम बारिश हुई थी जी, तो बच्चे को अटैक हो गया, पता नहीं क्या हो गया जी, एकदम ही उसको वो गुजर गया जी।
तो दूध का एटीएम। हाँ। हम्म हम्म
हाँ जी, स्वभाव इसका बहुत शांत है।
हम्म हम्म हम्म
अगर कोई भाई लेना चाहता है बिना बच्चे की, पाँव उठाने की अपनी फुल गारंटी रहेगी, बिना बछड़े भी।
हम्म दूध निकाल के दिखा दोगे बिना बच्चे के?
हाँ जी, बिना बछड़े, अगले के घर भी अपनी ये गारंटी है, यहाँ की नहीं, अगले के घर भी अपनी ये गारंटी है।
हाँ हाँ हाँ
अगर गऊ लात मारे तो अपने चढ़ा के भेज दे जी, हैंड टू हैंड समेत किराए पेमेंट है जी।
हाँ। अच्छा तो इसकी कीमत क्या है?
हाँ जी, कीमत जयपाल जी, कीमत तो अपने तो घनी ऊंची आई हुई है जी।
हाँ कितने की लेके आए थे?
हाँ जी, ओनली फॉर तीस हजार रुपये की दे दूंगा जी।
लेके कितने में आए थे?
ये जयपाल जी अपने अड़तीस हजार रुपये की खरीदी थी, तीन चार हजार रुपये खर्चा हो गया जी।
हाँ हाँ तो अब तीस हज़ार में दे दोगे।
हाँ जी हाँ जी, तीस हजार रुपये में दे देंगे जी।
ठीक है जी।
और स्वभाव देख लो, थन देख लो जी, एक एक दूरी पे।
हाँ हाँ
हाँ जी, बहुत पहले ब्यांत की है जी, और हाइट देख लो जी, सबसे बड़ी हाइट की है जी।
हाइट अच्छी है, सबसे ऊंची कदकाठी वाली है।
हाँ जी, वही तो कहता हूँ जी, पचपन वाली तीस में जी।
सही है जी, पचपन वाली तीस में। उम्मीद करता हूँ दर्शकों को आपकी गायें पसंद आई होगी, वीडियो अच्छी लगी होगी, साथ में आपकी कीमतें बड़ी लाजवाब लगी।
हाँ जी, बिल्कुल जी बिल्कुल। हाँ जी हाँ जी, कीमतें तो आज जी देने वाली है जी।
सही है जी।
हाँ जी।
व्यूअर्स, आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट में ज़रूर से लिख के बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जय गौ माता लिख के ज़रूर से हौसला बढ़ाएं ताकि देसी गायों के लिए मेहनत करने में और भी कोई कोर कसर बाकी नहीं रहे।
हौसला बढ़ाएं जी। बिल्कुल जी बिल्कुल।
पवन भाई साहब बहुत मेहनत करते हैं, अच्छी गायें दिखाते हैं, कीमत रीजनेबल बताते हैं।
हाँ जी।
आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर से बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब।
जय गौ माता जी।
राम राम जी, जय गौ माता।
राम राम।